आप लोगों का स्वागत है मेरे कॉर वीडियो में, आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही happiness वाला information लेकर आया हूँ, क्योंकि बिहार, पुलीस, सिफाई बरती जो पहले exam हुआ था, वो जो cancel हो गया था, वापस से re-exam date आ चुका है आप सब का, तो आप सब thumbnail में देखी होंगे, अगस्त में है exam, तो अगस्त में किस-किस दिन exam है, यह भी हम सब जानेंगे, और बहुत ही कम समय है, आप सब के पास दिखे, यह मैना तो लगबग है, उसके अलाबा जून है, जुलाई है, अगस्त में आपका exam ही सुरू हो जाएगा, तो दो मन्त मलब लगबग 60- 70 दिन के असपास है, अगर इसके ऊपर आप सब बोलेंगे कि strategy बता दीजिए, तो मैं आप सब के help कर दूँगा, ठीक है, इसमें आते हैं, तो यह जो आप देख रहे हैं, यह चार्ट है आपके center का, इस इस जिले में आपका center रहेगा, किसी में से, अब आईए जानते हैं हम सब कभ है exam date, पहले यह जान लेते हैं, बहुत excited होंगे आप सब, अफिसियल site पे आपका आ चुका है, तो 21,391 post के लिए यह vacancy थी, इसका जो exam होगा, यह सारे date में exam होगा, और एक पाली में exam होगा, ठीक है, यानि 7, 8, 2024 को एक पाली में exam हुआ, फिर 11, 8 को होगा, यानि पाली में ठीक है, और अब आपके पास समय कितना रहा गया, तो आज तो होगा आपका 9 मई, यानि यह पूरा मई से जून, 9 मई से 9 जून कर लिजिए, और 9 जून से 9 जुलाई कर लिजिए, और 9 जुलाई से लगबक 7 अगस्त से आपका exam सुरू है, तो माल लेते हैं कि 80-90 यह दिन आपके पास है, तो इस strategy क्या होना चाहिए, तो GKGS पर बहुत ज़्यादा focus करें, उसके लिए आप हमारे channel पर बहुत सारे videos हैं, NCRT के आप वो देख सकते हैं, इसके अलाबा मैं test भी ले रहा हूँ, आपका 4 objective वाला, तो वो भी आप देख सकते हैं, यानि 4 option वाला और भी परिक्षा में पूछे जाने वाले GK को उपर मैं discuss करता हूँ, वो वाला अगर आप series देखेंगे, तो आपका GKGS complete हो जाएगा, NCRT science देखेंगे, तो NCRT complete हो जाएगा science का, और अगर आप math वेगर अभी सीखना चाते हैं, तो एक बार आप comment करेंगे इस video पे, तो मै कुछ class math का भी आप सब के लिए ले लूँगा, ठीक है, या मैं एक class strategy के उपर ले लूँगा, कि अगले 80-90 दिन में आपको क्या करना चाहिए, जिससे की अधिक से अधिक number आ सके, ठीक है, तो ये सारा exam date है आपका, अपने हिसाब से आप पढ़ाई शुरू कर दीजिए, औ आपके जो भी examiner है, उनलब जो आपका exam लेंगे, ठीक है, वहाँ पे जो भी परिक्षा के अंदर पे teacher रहेंगे, ये उनके लिए manly है, क्योंकि आप जानते हैं कि पिछली बार कुछान आउट हो गया था, तो ये सारा जो भी है, ये जितना भी information आप स्क्रीन पे देख रह था, मतलब जहां पे चोरी हुई थी, कोसान आउट होने की, उनको इस बार center नहीं दिया गया है, अच्छे विश्विद्याले, अच्छे महाविद्याले को center दिया गया है, देखिए सरकार अपने अनुसार बहुत कोसिस करेगी, और सरकार कर भी रही है, तो आप सब भी support द करता है, और ऐसे information पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें, देखिए हमारे चैनल पे मातर 22-23 वीडियो, information के बारे में, बाकि सारा वीडियो हमारा education के उपर है, तो आप वीडियो देखिए, उससे सीखिए, उसको पढ़िए, वो ज़्यादा काम देगा, ठीक है, चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, subscribe कर लिजे के चैनल को, और 90 दीन पूरे जीजान से पढ़िए, 21,391 पोस्ट में अगर आना है तो, thank you so much